दोस्तों नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। दोस्तों यदि आपने scholarship का फॉर्म भरा है तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। दोस्तों बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं, सारी समस्या का इस वीडियो में आपको यदि सोल्यूशन न मिले तो कहना, क्योंकि दोस्तों scholarship किसी और खाते में चली जा रही है, आधार से लिंक जो खाता उसमें डायरेक्ट चली जा रही है, PFMS पर नो रिकॉर्ड दिखा रहा है और DW से वेरीफाई नहीं हो रहा है, इनरोलमेंट नंबर not match हो रहा है, क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं, सारी यहाँ पे दिक्कतों का सोल्यूशन यहाँ पे मैं देने वाला हूँ। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, कंफर्म है आपकी scholarship, आप बिल्कुल देख पाएंगे आपकी scholarship कहाँ आ रही है, कैसे आ रही है। अब एक नया तरीका दोस्तों मैं बताऊंगा कि आप आधार से कैसे चेक करते हैं कि आपकी scholarship कहाँ पहुँची है, क्योंकि कुछ लोगों का PFMS पे नहीं दिखा रहा है, तो मैं सारे एक एक करके बताने वाला हूँ इस वीडियो में। देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या है मामला, देखिए इस बार जो scholarship आ रही है वो आधार बेस आ रही है। आधार बेस scholarship आने का मतलब ये है, जो आपने आधार कार्ड नंबर डाला है आपने scholarship के फॉर्म में, वहाँ से उन्होंने उन वो डायरेक्ट जो है उस आधार से जो लिंक बैंक अकाउंट है उसी बैंक अकाउंट में scholarship आपकी भेज दे रहे हैं। ये ज़रूरी ये नहीं है कि आपका वो अकाउंट नंबर आपके scholarship के फॉर्म में भरा गया है, वो भी हो सकता है, और दूसरा भी बैंक अकाउंट नंबर हो सकता है वो भी। तो ध्यान दीजिएगा कि आपने scholarship के फॉर्म में जो बैंक अकाउंट नंबर भरा है वो भी हो सकता है, नहीं तो आप दूसरा बैंक अकाउंट, यदि आपने कोई पुराना बैंक अकाउंट पहले ही आधार कार्ड से लिंक है तो उसमें भी आपकी scholarship जा सकती है। ये बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है, नोट कीजिएगा। अब आप कैसे चेक करें कि आपका आधार कार्ड किस बैंक से लिंक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये चेक करना मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको इस ये जानने के लिए आपको आधार कार्ड बैंक अकाउंट से लिंक है कि नहीं, आपको गूगल में जाना है और वहीं यही तरीका अपनाइएगा, बाकी कहीं तरीके से जाएंगे तो बिल्कुल गड़बड़ हो जाएगा। आपको गूगल में लिखना है सरकारी job find, S A R K A R I J O B F I N D, सरकारी जॉब फाइंड लिखना है। उसके बाद इसको जो है सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम को ओपन कर लेना है। इसकी लिंक डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद UP scholarship status 2020-21 पे क्लिक करना है। ये ऐसे आपने क्लिक कर दिया। अब दोस्तों मैं प्रूफ दिखाऊंगा, ऐसा नहीं कि इसकी डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में लिंक है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा। उसके नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पे चेक scholarship status 2020-21 यहाँ पे दिखेगा। उसमें एक नया सेक्शन यहाँ देखिए ऐड हो गया है, check Aadhaar linking linking status with bank. आपने बैंक से आधार लिंकिंग स्टेटस आप अपना पहले देखिए, आपका कौन सा आधार लिंक है ये पहले तो देखिए। उसके सामने यदि क्लिक करेंगे तो आपका आधार लिंकिंग स्टेटस यहाँ पे ये देखिए, ये नया जो है लिंक ओपन हो गया। अब यहाँ से आपका आधार लिंकिंग स्टेटस चेक करना है। यहाँ पे आप, आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये जो कैप्चा यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे OTP भी भेजना होगा। ध्यान रहे, आपने मोबाइल नंबर में जो आधार कार्ड, आपने आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर दिया होगा उसी पे OTP आएगा। यहाँ पे देख लीजिए, मैं देखिए करके आपको दिखा रहा हूँ प्रूफ के साथ। तो सबसे पहले मैं अपना आधार नंबर डालता हूँ, तो इसको मैं वीडियो को थोड़ा रोक देता हूँ आधार नंबर डालने डाल, डालते वक्त।
दोस्तों हमने यहाँ पे आधार नंबर डाल लिया है, यहाँ पे जो है कैप्चा फिल कर लिया है ये वाला। उसके बाद यहाँ पे सेंड सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो मैं सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेंड ओटीपी के ये देखिए, अब यहाँ पे देखिए ओटीपी है send to your register mobile number, check your mobile. तो यहाँ पे देखिए ओटीपी भी मेरा आ चुका है, ये मेरा रजिस्टर मोबाइल नंबर है। तो यहाँ पे देखिए कह रहे हैं कि आपका जो है ओटीपी नंबर भेज भेज दिया गया है। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इंटर ओटीपी का एक ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे जो मेरा ओटीपी आया है वो यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। तो मैं इंटर कर देता हूँ। ये दोस्तों देखिए ये ये मेरा ओटीपी भी आ चुका है। यहाँ पे आप देखेंगे तो मेरा ओटीपी भी आ चुका है। तो मैं उसको इंटर करता हूँ। दोस्तों यहाँ देखिए मैंने ओटीपी अपना इंटर कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ। देखिए मैं सबमिट पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये देखिए check Aadhaar bank linking status यहाँ पे लिखा है। देखिए congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. उसके बाद यहाँ पे दिखा है, देखिए ये आधार नंबर दिखा है, लिखा है। उसके बाद यहाँ पे बैंक स्टेटस एक्टिव दिखा रहा है, बैंक लिंकिंग डेट देखिए, देखिए बाईस तीन दो हज़ार अठारह को मेरा देखिए कितना पुराना बैंक अकाउंट लिंक है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा दिखा रहा है। दोस्तों जबकि जो मैंने scholarship के फॉर्म में दूसरा कोई फॉर्म यहाँ पे भरा हुआ है, लेकिन मेरा जो है यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा दिखा रहा है। और जो मेरा नया फॉर्म भी मैंने आधार से लिंक करवा रहा है, लेकिन वो नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए ये जो यहाँ पे ये दिखा रहे हैं, ये जो पुराना है वही दिखा रहे हैं। और ज़्यादातर यही हो रहा है कि जो पुराना बैंक खाता आपका लिंक है उसी में आपकी scholarship भेजी जा रही है। यदि वो किसी तरह से इनएक्टिव वगैरह है तब जाके आपके दूसरे अकाउंट में भेजी जा रही है, नहीं तो अपना पुराना जो यहाँ पे जो ये दिखा रहा है उसी पे चेक करिए, उसी के उसी पे आपकी scholarship भेजी जा रही है। जो यहाँ पे लिंकिंग स्टेटस दिखा रहा है यहीं यहीं पे आपकी scholarship आएगी। और दोस्तों और दोस्तों PFMS में बता दूँ क्यों नहीं शो हो रहा है, क्योंकि PFMS में आपने तो जो खाता नंबर आपने बैंक खाते में भरा है वहाँ वो वाला डाल रहे हैं, तो वाला खाता जब आपका आधार से लिंक है लेकिन scholarship उस पर भेजी ही नहीं जा रही है तो कहाँ से शो होगा। तो दोस्तों आप जितने भी अकाउंट नंबर अपने बैंक खाते से लिंक करवाए हैं, जो है अपने भी जो आधार से लिंक करवाए हैं, सब में आप सबका PFMS पे चेक कर, चेक करिए। और ज़्यादातर केस यही हो रहा है कि जो आपका पुराना बैंक खाता लिंक है ये आधार में उसी पे scholarship भेजी जा रही है, चाहे वो आपकी scholarship के फॉर्म में डला है या नहीं डला है। तो ये मेनली मेन पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे। इस तरह से आप देखिए, यदि आपका किसी तरह ये खाता नंबर इनएक्टिव है दोस्तों, उसको आप एक्टिव करा लीजिए तुरंत तुरंत और, और उसको चेक करिए कि आपकी scholarship उसी खाते में आएगी। और बहुत कम हो रहा है कि आपकी scholarship जो है नए खाते में आ रही है, जो आपका नया, यदि आपका नया खाता ही लिंक है, पहले कोई खाता नहीं लिंक था तो नए में ही आएगी। लेकिन ये इसमें मैं अभी मेरी scholarship नहीं आई है, मैंने चेक किया तो उसमें भी नहीं आ रही, PFMS भी नहीं दिखा रहा है, सारे अकाउंट नंबर में डाल के देख लिया तो वहाँ पे भी नहीं दिखा रहा है। लेकिन आप जरूर चेक करिए क्योंकि कई लोगों की scholarship आई है, OBC, SC, जनरल, OBC सबकी आई है। अब कैसे PFMS का स्टेटस चेक करें वो तो आप जानते होंगे, मैं एक बार और बता देता हूँ। तो PFMS पे स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पे सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम पे जाना है, यहाँ पे check scholarship status with PFMS पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है नीचे लिंक आएगी और उसके बाद यहाँ पे आप PFMS पर सेकंड नंबर पर लिस्ट जो है इस पर क्लिक करके अपना जो है सब जितने भी खाते नंबर हैं आप आधार से निकल वहाँ पे लिंक जो है जो पुराना खाता है वो भी चेक करिए कि पुराना खाता कौन सा लिंक है, उसको भी यहाँ पे चेक करिए, क्या पता उसी में आ रही हो, यदि एक ही खाता नया लिंक है तो उसमें आपकी scholarship आ रही होगी। तो इस तरह से PFMS भी दिखाएगा, ऐसा नहीं है PFMS पे नो रिकॉर्ड फ़ोन दिखाएगा, या सही आप अकाउंट नंबर डालेंगे तब तो दिखाएगा। तो इस तरह से आप ये चेक करिए। और जिनका DW से वेरीफाई नहीं हुआ अभी तक दोस्तों जाके समाज कल्याण विभाग में मिल लीजिए। और दोस्तों एक और मैं बता बात बता दूं, जो स्टूडेंट्स का DW से वेरीफाई हो गया है और एनरोलमेंट नंबर not match दिखा रहा है, उनको कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं, उनकी scholarship आ जाएगी। और ये हो रहा है, और जिनका रिजेक्ट हो गया तो उनके बारे में कुछ नहीं सक, कर सक, कह सकते। तो ये मेन पॉइंट्स है दोस्तों, मैं जो आधार वाला आपको बताया तो ये मेन पॉइंट्स है। बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं, उनकी scholarship लोग बता रहे हैं उनकी scholarship PFMS से हो नहीं रही है, तो आप PFMS पे भी चेक कीजिए, क्योंकि PFMS पे पहले दिखता है, आपके बैंक खाते में जो आएगी पहले PFMS पे दिखता है, लेकिन सही खाता नंबर आप डालेंगे तब तो दिखेगा। तो इस तरह से आप पहले आधार वाले चेक कीजिएगा आपका आधार नंबर कौन सा लिंक है, आधार नंबर मैपिंग देखिए। उसके बाद आधार नंबर देखने के बाद आप देखिए कि कौन सा आपका जो है पुराना आधार नंबर लिंक है कि नया जो है नया अकाउंट लिंक है, जो भी अकाउंट लिंक हो उसको PFMS पे डायरेक्टली चेक करिए और इस तरह से चेक करके आपकी scholarship अपनी scholarship दे सकते हैं। कोई जो है कुछ सवाल होता मुझे बताइए। धीरे धीरे सबकी scholarship आ रही है, यदि आपकी नहीं आई तो बिल्कुल आएगी, चिंता मत कीजिए, क्योंकि अभी सभी की नहीं scholarship आ रही है, कुछ लोगों की आ रही है, कुछ लोगों की नहीं, धीरे धीरे सबकी आएगी। तो इस तरह से अपना जरूर देखिएगा। मैं ये वीडियो बनाया आपके लिए इंपॉर्टेंट समझा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी। वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, जरूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी दोस्तों। और कोई सवाल है तो मुझे आप कमेंट्स में बताइए, मैं रिप्लाई करूंगा। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।